तो गाइस आज हम इस वीडियो में इन दस्टार्स एल्टीटी शेयर के बारे में देखेंगे जो शेयर का फ्राइज है वो 202.40 पैसे है और इस शेयर ने वंडे में अब तक 0.37% तक के रिटन्स दिये हैं बात करें 5 दिन की तो 5 दिन में जो शेयर उसमें 0.91% की गिरावट आई है और 1 मंद में देखेंगे तो वनमन्थ में जो शेयर उसने 7.15% तक के रिटन्स दिये हैं 6 मंद की बात करेंतों 6 मंद जो शेयर उसने 0.57% के रिटन्स दिये और customize में देखें तो 18.67% की इस शेयर में गिवाच आई है वहीं अगर हम मैक्स में all बात करें तो all time में भी जो share उसमें 12.44% तक की गिरावट आई है share के book value, face value और beta को देखें तो तीनों ही काफी जादा positive है तो ये share अभी short term में भी risky नहीं है तो आप चाहें तो इस share को long term के लिए भी hold कर सकते हैं share के returns की बात करें तो 5 सालों में जो share के returns है वो one year तक minus में रहे हैं और six month, three months और one month में जो share के returns है वो positive रहे हैं अभी इस share के returns one week से minus में चल रहे हैं तो आप इस share को अभी hold करके रखिये share के बलकडील की बात करें तो 2 December 2020 को company के 2.47% share है उनकी purchasing हुई थी और 24 February 2022 को 2.36% share है उनकी selling हुई थी और 24 February 2022 के बात इस share में कोई भी बलकडील नहीं हुई है share के resistance और support को देखें जो इसका पहला support है वो 201.23 पैसे है दूसरा support 199.72 पैसे है तीसरा support 198.13 पैसे है share का पहला resistance 204.33 पैसे है दूसरा resistance 205.92 पैसे है तीसरा resistance 207.43 पैसे है share के share holding को देखें जो promoter है उसके पास 69% की share holding है FII के पास 26.5% की DII के पास 2.92% की public के पास 1.57% की इस share की जादतर share holding प्रमोटर के पास है सबसे कम DII और public के पास और FII के पास भी इस share की अच्छी share holding है हुआहँँबStown